नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel royal teacher में। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि अभी अभी एक विज्ञप्ति आई है सी टेट के बारे में, यानी केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा। जैसे राजस्थान में आर टेट पहले होती थी, उसका नाम बदलकर रीट कर दिया है, वैसे ही केंद्र के भर्ती के लिए, केंद्र की भर्ती के लिए आपको सी टेट पास करना अनिवार्य होता है। मेरे पास कई लोगों के कमेंट्स भी आए हैं कि सर उसके बारे में, यानी सी टेट के बारे में मैं थोड़ा विस्तार से बताएँ, क्या उसकी फ़ीस रहेगी, कब से आवेदन है, कैसे आवेदन करें। तो उन्हीं सब दोस्तों के लिए, उन्हीं दोस्तों के इन सवालों के लिए आज मैंने वीडियो बनाया है सी टेट के लिए। तो सी टेट के बारे में विस्तृत से बात करेंगे, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें पूरा और जानें कि सी टेट के बारे में कैसे आवेदन कर सकते हैं, क्या इनकी फ़ीस रहेगी, क्या-क्या हमें सामने परेशानियाँ आएगी। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royal Teacher. चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और जानते हैं सी टेट आवेदन फॉर्म के बारे में। ये देखिए दोस्तों, ये है एक सूचना जो केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा की है और इसमें क्या-क्या लिखा है वो मैं आपको पढ़कर अच्छी तरह से बता देता हूँ कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी सी टेट के बारहवें संस्करण का आयोजन दिनांक सात सात दो हज़ार उन्नीस रविवार को करेगा। यानी ये जो एग्ज़ाम होगा आपका वो रविवार को होगा और सात को जुलाई को होगा। यह परीक्षा पूरे देश के सत्तानवे शहर और बीस भाषाओं में आयोजित की जाएगी। विस्तृत सूचना बुलेटिन। अब बुलेटिन क्या है दोस्तों? बुलेटिन एक बुक है जिसमें सी टेट की विस्तृत जानकारी दी गई है। वो बुलेटिन कहाँ से डाउनलोड करनी है, क्या उसमें परीक्षा शुल्क रहेगा, भाषाएँ क्या-क्या है, पाठ्यक्रम क्या-क्या है, ये सारी जानकारी उस पर शहर कौन-कौन से है, ये सब बुलेटिन में है। बुलेटिन कहाँ से डाउनलोड करेंगे तो उसकी भी मैं सूचना आगे दे दूंगा कि बुलेटिन आपको यहाँ से डाउनलोड करनी है। तो सी टेट की आधिकारिक वेबसाइट भी दी हुई है W W dot C TET dot N I C dot in पर दिनांक पाँच फरवरी दो हज़ार उन्नीस से उपलब्ध होगी, यानी पाँच फरवरी से आवेदन शुरू है आपके। इच्छुक उम्मीदवारों से अनुरोध है कि वे उपयुक्त वेबसाइट से सूचना बुलेटिन डाउनलोड करें और आवेदन करने से पहले सावधानी से पढ़ें। इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपको आवेदन करने से पहले जो बुलेटिन है जो सी टेट द्वारा जारी की गई है तो वो आपको एक बार अच्छी तरह पढ़नी होगी। पहले वो डाउनलोड कीजिए मोबाइल में और वो फिर उसको पढ़ें, पढ़ने के बाद ही आवेदन करें। इच्छुक उम्मीदवारों को केवल सी टेट वेबसाइट के माध्यम से ही ऑनलाइन आवेदन करना होगा। तो ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है वो भी मैं आपको अभी इस वीडियो में बता दूंगा, तो वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखें। और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया की शुरू पाँच फरवरी दो हज़ार उन्नीस को होगी और अंतिम तिथि है पाँच मार्च दो हज़ार उन्नीस।
ये तो इनकी तिथियाँ हैं। उसके बाद और दिनांक 8 मार्च 2019 अपराह्न तीन बजकर तीस मिनट तक शुल्क का भुगतान किया जा सकता है। अगर आप आवेदन करके छोड़ देते हैं और शुल्क का भुगतान नहीं करते हैं या किसी कारणवश आपका भुगतान नहीं होता, फीस नहीं भरी जा सकती है, तो आप 8 मार्च तक, 8 मार्च साढ़े तीन बजे तक वो फीस आप इसमें भर सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। अब बताते हैं आपको कैसे वो आवेदन आपको करना है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात मैं और बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए और पास में आने वाले घंटी के बटन को ज़रूर दबा लें ताकि आगे आने वाले हर वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। आप सभी दोस्तों के लिए एक और खुशखबरी है कि Royal Teacher, आपका अपना Royal Teacher चैनल अब टीचर जंक्शन ऐप पर भी मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, टीचर जंक्शन ऐप अभी डाउनलोड कीजिए और इसमें वीडियो सेक्शन में यहाँ जाएं और इस पर क्लिक कीजिए तो Royal Teacher के सारे वीडियो आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर नज़र आ जाएंगे। तो अभी डाउनलोड कीजिए टीचर जंक्शन ऐप और सारे वीडियो का आनंद लें। चलिए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और जानते हैं CTET का ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, क्या-क्या आपकी फ़ीस रहेगी और बहुत सारी जानकारी इस बुलेटिन में, कहाँ-कहाँ आपका सेंटर रहेगा। चलिए सबसे पहले हम अपने गूगल या क्रोम में जाएंगे और यहाँ जाकर टाइप करेंगे C TET dot N I C dot in. जैसे ही हम वेबसाइट पर आते हैं तो सबसे पहला इंटरफेस हमारे सामने कुछ इस तरह का खुलेगा दोस्तों। तो हमारे सामने ये न्यूज़ है चलती रहेगी। इसमें ये साफ-साफ अक्षरों में लिखा है दोस्तों, ये रहा, मैं आपको दिखा देता हूँ। For information of syllabus click on the information bulletin, यानी आपको सबसे पहले बुलेटिन डाउनलोड करनी है और उसको अच्छी तरह पढ़ना है, फिर ही आवेदन करना है। तो ये बुलेटिन कहाँ मिलेगी, तो सबसे पहले चलते हैं ऊपर बुलेटिन की ओर। ये है दोस्तों CTET July 2019 बुलेटिन, ये रही। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और इस बुलेटिन को डाउनलोड कर देंगे। चलिए मैं आपको डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जो मैं डाउनलोड की है और डाउनलोड हो चुकी है। इनका exam July 2019, date of submission इसके फ्रंट पेज पे ही लिखी है। डेट ऑफ सबमिशन ऑनलाइन 5 फरवरी 2019 टू 5 मार्च 2019, last date of submission 5 March 2019, last date of submission of fees 8 March 2019, date of examination 7 July 2019, यानी एग्जाम का डेट है वो 7 जुलाई 2019 रहेगा।
अब चलते हैं विशेष विस्तृत जानकारी की ओर, जिसमें क्या-क्या दे रखा है। ये बुलेटिन आप डाउनलोड ज़रूर करें और इसको अच्छी तरह पढ़ें, इसमें सारी जानकारी रहेगी। ये आपकी फ़ीस की जानकारी दोस्तों, अगर आपकी कैटेगरी जनरल या ओबीसी है और आप फर्स्ट पेपर देना चाहते हो तो सात सौ रुपये, अगर आप दोनों पेपर देना चाहते हो फर्स्ट और सेकंड तो आपके लगेंगे बारह सौ रुपये। ये आपकी फ़ीस रहेगी जुलाई 2019 सी टेट के लिए। अगर आपकी कैटेगरी एस सी, एस टी या कुछ और है तो फीस फर्स्ट पेपर के लिए साढ़े तीन सौ रुपये और दोनों पेपर फर्स्ट और सेकंड दोनों देना चाहते हो तो छः सौ रुपये वो आप दे सकते हो। अब पेमेंट का मोड क्या रहेगा, पेमेंट आप किस प्रकार से दोगे, तो सबसे पहले अगर आप बैंक चालान से देना चाहते हो, पेमेंट बाय बैंक चालान, तो आपको सिंडिकेट बैंक में जाना होगा, सिंडिकेट बैंक में ही चालान कटेगा। और केनरा बैंक में दो तरह का यहाँ पे दिया हुआ है, fees account with Syndicate bank और केनरा बैंक दो दिए हुए हैं। और अगर आप ऑनलाइन पेमेंट कटवाना चाहते हो तो पेमेंट बाय डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से आप कर सकते हो। इसके बारे में, बुलेटिन के बारे में ज़्यादा जानकारी इस वीडियो में नहीं दे सकता दोस्तों। अब सीधा ही आपको ले चलता हूँ ऑनलाइन सबमिशन की ओर कि ऑनलाइन फॉर्म आपको कैसे सबमिशन करना है। और इस बुलेटिन को पहले आप डाउनलोड करें और अच्छी तरह पढ़ लें। दोस्तों जैसे ही हम सी टेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं तो सबसे पहले ये हमारे सामने बुलेटिन आएगी और नोटिफिकेशन भी आएगा सी टेट जुलाई 2019 का। और नीचे चलते हैं दोस्तों, अब चूंकि हमें ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरना है तो सबसे पहले हम यहाँ क्लिक करेंगे online fill online application form C TET July 2019, यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने दूसरा इंटरफेस खुलेगा इस तरह का, जिसमें न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन और only registered candidate sign in, यानी अगर आप पहले से रजिस्टर्ड हो तो यहाँ पे जाइए, अगर आप नए कैंडिडेट हो, पहली बार एग्जाम दे रहे हो तो आपको यहाँ जाना होगा। स्टेप ऑनलाइन अप्लाई ऑनलाइन, तो आपको मैं जूम करके दिखा रहा हूँ क्या क्या आपके स्टेप रहेंगे। ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, तो आपको सबसे पहले तो अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा इसके सी टेट के लिए। फिर आएगा फिल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, उसके बाद अपलोड स्कैन फोटो और सिग्नेचर, पे एग्जामिनेशन फीस और डाउनलोड कॉन्फर्मेशन पेज। और यहाँ ये तो आपके पांच स्टेप रहेंगे और यहाँ पे आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर देना है। एक बात मैं बताना भूल गया दोस्तों, अगर अप्लाई ऑनलाइन करने से पूर्व आप ऑनलाइन आवेदन करने से पूर्व आप अपनी scan image of the latest photograph of signature JPG, JPEG या जेपीजी फॉर्मेट में तैयार रखें और फ़ोटो की जो साइज़ होनी चाहिए वो 10 केबी से 100 केबी के बीच में होनी चाहिए। ये तो फ़ोटो की बात है। अब बात करते हैं सिग्नेचर की ओर। तो सिग्नेचर तीन केबी से लगा के 30 केबी के बीच में होने चाहिए। और ये तो आपके फ़ोटो और सिग्नेचर की बात हुई, तो ये पहले से आप अपना तैयार रखें। अब चलते हैं अपने फार्म की ओर। तो दोस्तों, अगर हम न्यू कैंडिडेट हैं तो हम अप्लाई यहाँ से करेंगे। अगर हम पहले से रजिस्टर्ड है तो साइन इन अपने एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड यहाँ डालकर साइन इन कर लेंगे। तो सबसे पहले हम अगर न्यू कैंडिडेट के बारे में मैं बताता हूँ, न्यू कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। जैसे ही हम अप्लाई करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा और इसमें देखिए चार स्टेप आपको बताए हुए हैं। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, इमेज अपलोड करनी होगी और फीस देनी होगी। डाउनलोड इंफॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप डाउनलोड नहीं भी करना चाहते तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो बुलेटिन दे दूंगा और यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारे कुछ सामने कुछ सीटेट के निर्देश हैं जिसमें फ़ीस और फील ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है। तो हमें यहाँ पे राइट करना है। राइट करने के बाद क्लिक टू हेयर प्रोसेस यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा। ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म कुछ इस प्रकार है दोस्तों। सबसे पहले आपको कैंडिडेट का नाम भरना है, यानी जिसका आप आवेदन करना चाहते हैं उसका नाम, मदर नेम, माता का नाम, आइडेंटिटी टाइप। अब आइडेंटिटी टाइप में क्या आएगा आपके सामने, कुछ इस तरह की आइडेंटिटी आएगी। इनमें से आपको किसी भी एक को सेलेक्ट करना है। Passport number, voter ID, ration card, other valid government identity, bank account या लाइसेंस नंबर। इनमें से आपको कोई भी एक सेलेक्ट करना है और उसके नंबर लिखने हैं। यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन नंबर, यहाँ पे father name, date of birth, gender, उसके बाद address, local, locality, city, district, state, pin code, mobile number, email address. अगर लैंडलाइन नंबर है तो वो भी डाल सकते हैं। मोबाइल नंबर आप डालोगे तो आपके पास एप्लीकेशन आईडी का मैसेज आ जाएगा। उसके बाद आपको डालना है पासवर्ड। पासवर्ड में विशेष ख्याल रखना है दोस्तों कि सबसे पहला अक्षर आपका बड़ा होना चाहिए और आठ से लगा के तेरह अक्षरों के बीच में होना चाहिए, जिसमें अल्फ़ाबेट भी आ जाए, एट द रेट भी आ जाए और नंबरिकल भी आ जाए। ऐसा पासवर्ड आपको बनाना है। यहाँ वही पासवर्ड सेम। यहाँ सिक्योरिटी क्वेश्चन, ये देखिए दोस्तों, ये पासवर्ड के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है कि password must be eight to thirteen character, यानी आठ से लगाकर तेरह तक के बीच में होने चाहिए। और पहला अक्षर अपर केस अल्फ़ाबेट यानी बड़ा अक्षर होना चाहिए, दूसरा छोटा होना चाहिए। उसके बाद बीच में वन नंबरिकल वैल्यू, कुछ नंबर भी आने चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर हैज़ है या स्टार है या एट दी रेट है, ये एग्जाम्पल दिया हुआ है। तो आप इस तरह से पासवर्ड बनाएं। अब चलते हैं आपके यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन क्या क्या आपसे पूछे जाएंगे और क्या आपका आंसर। ये कुछ इस प्रकार आपके सिक्योरिटी क्वेश्चन रहेंगे, इनमें से किसी भी एक का आप चयन करें और उनका आंसर दे दें। जैसे what is the name of your first school, तो आप अपनी फर्स्ट स्कूल का नाम दे दें। What is your neighbour pet name, which your favourite book, कोई भी एक आप चूज करके और उसका आंसर सामने दे दें। उसके बाद दोस्तों यहाँ सिक्योरिटी क्वेश्चन चुनने के बाद यहाँ आंसर लिखेंगे और यहाँ पर आप ये जो सिक्योरिटी पिन है वो यहाँ एंटर कर देंगे और सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। अगर आपका पासवर्ड सही नहीं हुआ तो आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज भी आ जाएगा, तो आप दोबारा पासवर्ड बनाएं, इसको ओके करके ओके कर देंगे और दोबारा पासवर्ड बना। दोस्तों जैसे ही हम सबमिट करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज खुलेगा जिसमें यहाँ लिखा आएगा फोर स्टेप में से हमने फर्स्ट स्टेप कंप्लीट कर लिया है, तो यहाँ पे कंप्लीटेड लिखा आ जाएगा और हमारे सामने इस तरह की एप्लीकेशन आईडी भी शो हो जाएगी। ये तो हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुआ है, क्योंकि देखिए सबसे पहले हमारा रजिस्ट्रेशन था वो राइट हो चुका है। अब हमारा सामने आएगा एप्लीकेशन फॉर्म, फिर अपलोड इमेज और फिर फीस पेमेंट। तो दूसरी एप्लीकेशन फॉर्म में जाने के लिए यहीं नीचे कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पे वो जो हमने रजिस्ट्रेशन में लिखा था वही वापस यहाँ आएगा, candidate name, date of birth, gender, father, father name, mother name, category और डिसेबिलिटी, नेशनलिटी, ये सब हमें यहाँ से चुनने हैं। लैंग्वेज फर्स्ट, लैंग्वेज सेकंड, कौन कौन से पेपर में। और उसके बाद आता है ये एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, अगर आप पहले से एम्प्लॉय है या नहीं है वो। अप्लाई फॉर यानी किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, फर्स्ट फर्स्ट के लिए पेपर या सेकंड के लिए। फिर चॉइस एग्ज़ाम सेंटर वो चॉइस करना है, सेकंड और थर्ड, तीन तरह के आपको ऑप्शन चूज करने हैं। यहाँ पर अब जैसे अप्लाई फॉर के क्लिक करेंगे तो आपसे कुछ इस तरह से एजुकेशन डिटेल भी मांग ली जाएगी, यानी डिप्लोमा किया है तो पास स्टेटस सेलेक्ट कीजिए, कोर्स सेलेक्ट कीजिए, बोर्ड यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कीजिए, years of passing, result mode, mark detail और इंस्टीट्यूट पिन कोड, ये सब सेलेक्ट करके यहाँ पर आप पिन कोड, ये जो सिक्योरिटी पिन है यहाँ डाल दीजिए और सबमिट बटन पे क्लिक कर दें। उससे पहले आपको दोस्त ये ये कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे, इसके आप में I have verify my name, father name, mother name, date of birth, gender, address, mobile number और ईमेल आईडी, इन सब के ऊपर आप क्लिक कर दें। उसके बाद I agree यहाँ पर भी क्लिक कर दें। अगर आपके फॉर्म में कुछ मिस्टेक है, आपको लग रहा है कि ये सही नहीं है, तो एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी आप कर सकते हैं। जैसे ही आप एग्री पे क्लिक करोगे और फाइनल सबमिट करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का डायलॉग बॉक्स भी ओपन होगा। इसमें लिखा है do you want to submit registration form finally, तो यहाँ पे आपको यस करना है, आपका फॉर्म फाइनल हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने ये अपलोड इमेज का ऑप्शन खुलेगा, तो आपको इमेज सेलेक्ट करनी है। इमेज की साइज मैं पहले आपको बता चुका हूँ। जैसे जैसे आप काम करते रहोगे तो यहाँ पे राइट का निशान आता रहेगा, registration right, application form right हो जाएगा और अपलोड इमेज ये भी राइट हो जाएगी। और उसके बाद आप फीस पेमेंट कर दीजिए और आपकी जो सी टेट का फॉर्म है वह आपका ऑनलाइन हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और पास में आने वाले घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं।